गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज फिर से हम बात करेंगे parenting की। Parenting के एक बहुत वास्ट टॉपिक है, इस पर जितनी भी बात की जाए, जितना भी डिस्कस किया जाए, वो कम पड़ जाता है। तो ये आज हम बात करेंगे कि parenting जो है is not an easy task, it's very difficult task, और ख़ास करके आजकल के ज़माने में, क्योंकि आजकल क्या होता है, आजकल की लाइफ में क्या है कि parents भी सुबह से शाम तक जो है घर से बाहर रहते हैं जॉब से related, most of the parents. और सिमिलरली बच्चे भी जो हैं घर से बाहर रहते हैं, वो अपनी स्टडी से स्टडी से आते हैं तो उनका ट्यूशन वर्क शुरू हो जाता है, तो एक नाइट टाइम ही उनके पास बचता है मोस्टली। तो ज़्यादा टाइम जो है सारे जो फैमिली मेम्बर्स हैं आउटसाइड रहते हैं, बाहर की दुनिया से उनका इंटरेक्शन होता है। तो ऐसे में parenting जो है बहुत ही डिफ़िकल्ट टास्क बन जाता है, क्योंकि सारा दिन बाहर रहने से जो आपस की जो बॉन्डिंग है ना, उसमें गैप आना शुरू हो जाता है। उस बाहर की दुनिया के साथ अटैचमेंट बच्चों की ज़्यादा हो जाती है और parents के साथ कम। खास करके आजकल जो गैजेट्स वगैरह जो मिल जाते हैं, वो घर आकर भी वो फ़ोन पर लग जाते हैं, लेकिन parents के साथ जो parenting जो है एक बहुत ही एक डिफ़िकल्ट टास्क बन गया है। क्या होता है कि बच्चे जो भी मांगते हैं आजकल, तो parents एक चीज़ मांगते हैं तो parents दस चीज़ें लाकर उनको दे देते हैं। बच्चे ने जरा सा एक टॉय मांगा तो दो दिन बाद वो फिर कहेगा कि मुझे दूसरा टॉय चाहिए, तो parents दूसरा भी ला कर देंगे। हर एक चीज़ जो है बच्चों को ईजिली अवेलेबल है। तो इससे क्या होता है कि बच्चों को टफनेस सिखाइए। क्या करते हैं हम, सोचते हैं हम बच्चों को बहुत प्यार करते हैं, उनको हर तरह की फैसिलिटी दे दी, खाने की फैसिलिटी, पहनने की फैसिलिटी, कहीं आने जाने की फैसिलिटी, कार का ड्राइवर लगा दिया जहां मर्जी घुमा लाए आपको। लेकिन टफनेस इज़ वेरी नेसेसरी। बच्चे को थोड़ा टफ टाइम भी दो, क्योंकि अभी हम उनकी लाइफ जो है बहुत इजी कर रहे हैं, तो लेकिन जब जीवन में उनके लिए टफ टाइम आएगा तो वो उनको हैंडल नहीं कर पाएंगे उस टाइम को। अभी अगर हम थोड़ा सा उनको टफ रखेंगे तो आगे जाकर वो अपना, अगर टफ टाइम आता भी है तो वो उनके लिए इजी टाइम बन जाएगा। आजकल जो पहले जो parents थे वो थोड़ा बहुत टफ रखते थे बच्चों को, स्ट्रिक्टनेस थी, बच्चे डरते थे parents से। लेकिन आजकल ना तो बच्चों को parents से कोई कोई डर लगता है, वो बस उनको अपना दोस्त समझकर अपनी मनमानी करते हैं और बच्चे जो है मनमानी करने से वो थोड़ी थोड़ी समय बाद वो ना उनका डिस्टेंस भी बढ़ता जाता है। तो इसलिए बच्चे को थोड़ी थोड़ी टफनेस ज़रूर दिखाइए, क्योंकि टफनेस दिखाने से ही बच्चे की लाइफ आगे जाकर इजी बनेगी। अगर अभी इजी इजीली अवेलेबिलिटी होगी हर एक चीज़ की तो उनका फ्यूचर जो है वो टफ होने वाला है। इसलिए हम पेरेंट्स सोचते हैं कि हम बच्चों को बहुत प्यार कर रहे हैं, हम बड़े गुड पेरेंट्स हैं तो ये प्लीज़ जान लीजिए कि हम उनके साथ अच्छा नहीं कर रहे, उनको हर एक चीज़ ईज़िली अवेलेबल कर रहे हैं तो हम उनके साथ अच्छा नहीं कर रहे। अगर उनका बेटर फ्यूचर चाहते हैं तो उनको साथ थोड़ी सख्ती से पेश आएँ, उनको रूल्स एंड रेगुलेशन बताएँ और उनको हर एक चीज़ जो है ईज़िली अवेलेबल ना करें। यानी कि अगर बच्चे को मान लो उसने नई ड्रेस भी लेनी है, वो किसी ड्रेस के लिए जिद कर रहा है तो उसको थोड़ा सा कोई टारगेट रख दें, स्टडी से रिलेटेड रख दें। अच्छा तुम आज ये वाला चैप्टर मुझे अच्छे से याद करके सुनाओ, इसका टेस्ट दे दो, फिर मैं आपको ये वाली दूँगा, ड्रेस लेकर दूँगा। तो बच्चे को थोड़ा मोटिव मिल जाएगा, गोल सेट होगा कि ये काम करूँगा तो मुझे मिलेगा। इससे उसको लाइफ में एजुकेशन मिलेगी कि मेहनत करने से ही कोई चीज़ हासिल होगी, ईजिली कोई भी चीज़ अवेलेबल नहीं है। इस बच्चे को हम ये लेसन दे सकते हैं। क्या होता है कि अगर कोई कॉलेज में प्रोफेसर है, टीचर है, तो उसका बच्चा क्लास में पढ़ता है तो उसकी कोशिश होती है कि मेरे बच्चे के मार्क्स जो है ना सबसे ऊपर आने चाहिए। वो ऐसे कर कर के या इधर उधर कुछ भी कर कर के टीचर्स को कह कह के अपने बच्चे के मार्क्स बढ़वा देता है। सिमिलरली अगर कोई स्पोर्ट्स में है, कोई कोच है, तो वो भी क्या करता है कि अपने बच्चे को टीम में रख लेता है। ठीक है, इसी तरह से पॉलिटिशियंस को देखिए तो वो भी कोशिश करते हैं कि हमारे साथ हमारे बच्चे भी पॉलिटिक्स में आ जाए। तो यही हाल जो है हमारी फ़िल्म इंडस्ट्री का है, जो हीरो हीरोइन है उनके बच्चे भी आगे मतलब उनको पहले चांस मिलता है। जो यहाँ से ग्राउंड फ्लोर से जाते हैं, ग्राउंड से जाते हैं, उनको चांस नहीं मिलता, लेकिन जो हीरो हीरोइन के बच्चे हैं उनको ज़्यादा चांस मिलता है। तो ये सब जो है हम उनके फ्यूचर में एक तरह से आग लगा रहे हैं। उनमें वो वो, वो ताकत नहीं है, आग से तप कर नहीं निकले। जब तक आग से तप कर नहीं निकलोगे, श्री रामचंद्र जी थे तो कितने राजमहल था उनके पास, लेकिन फिर भी जंगलों में गए, वहाँ पर शिक्षा ग्रहण की। तो इसी तरह से उनसे थोड़ी एग्जाम्पल ले, ले, ले सकते हैं कि जीवन में अगर बच्चे को कुछ बनाना है तो उसके साथ थोड़ा सख्ती से पेश आए, उसको सख्ती से नियम पर रखें ताकि उस चीज में उसमें उसकी परफेक्शन आ जाए। ऐसा ना हो कि उसको इजीली हर एक चीज देते जाएँ और वो समझे कि जीवन तो बहुत ही इजी है। जीवन में जब डिफिकल्ट टाइम आएगा तो वो उसको सहन नहीं कर पाएगा, उसको टॉलरेट नहीं कर पाएगा।
तो इसलिए वो जो बच्चे हैं, बच्चे अच्छा रिजल्ट नहीं देते। अच्छा रिजल्ट लाने के लिए उन बच्चों को अच्छी तरह से मेहनत की आदत ज़रूरी है डालनी। आजकल क्या होता है, मदर कहती है मैं किचन में काम कर रही हूँ, तू बैठकर टीवी देख। वो टीवी देखता है बच्चा, टीवी देखते देखते उसके आगे प्लेट रख देती है, खाना खाओ, फ्रूट खाओ, चलो तुम नहाने जाओ, मैं कपड़े रख के आती हूँ, ठीक है, तुम वापस आओ। वो शूज भी उनके खुद डालते हैं, मतलब बहुत छोटा बच्चा है तब तो डाल सकते हैं, लेकिन जैसे जैसे बड़ा हो जाता है तब भी ऐसा ही करते हैं। देखो बच्चे को हर एक चीज की फैसिलिटी देते जाते हैं कि बच्चा जो है खुद से कुछ नहीं कर रहा, उनको हैंडीकैप कर रहे हैं हम लोग। बच्चे हैं, हम बहुत प्यार करते हैं उनसे, हम नहीं चाहते उनको कुछ भी ऐसा कोई परेशानी आए, तो हम लाड प्यार में आकर उनसे ना उनका बहुत सारा फ्यूचर खुद ही खराब करते जाते हैं। इसलिए बच्चों को थोड़ा घर के काम में इन्वॉल्व करें। अगर मदर किचन में है तो उसको किचन, बच्ची लड़की है या लड़का है कुछ भी, तो उसको कम से कम यही बता दें कि डाइनिंग टेबल से प्लेट रखनी है या प्लेट उठानी है, कोई घर पर गेस्ट आ गया है उसको पानी का गिलास देना है। जिस एज के हिसाब से, ये नहीं है बहुत छोटे बच्चे को, एज के हिसाब से काम थोड़ा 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 देते जाएं। अगर ऐसा नहीं करेंगे तो उनको सारा टाइम बैठकर हम आराम से महाराज बनकर टीवी देखते हैं, आप हमारे लिए काम करो, और जब उनकी एक्चुअल लाइफ में जो है उनको काम करना पड़ता है तो तब उनको कुछ बर्दाश्त नहीं होता, उनसे हो नहीं पाता, वो फेल हो जाते हैं जीवन में। इसलिए बच्चों को घर के काम में ज़रूर इन्वॉल्व रखें। और अब बचपन में ही होता है कि पेरेंट्स अक्सर बच्चे को, बच्चे की बात को इग्नोर कर देते हैं। बच्चा कुछ कहना चाहता है आपसे तो बड़े एंथुजियाज्म से पूछ कहता है कि मम्मा आज पता क्या हुआ, मम्मा कहती रुक जा रुक जा, अभी मैं काम कर रही हूँ, मैं फ्री नहीं हूँ, अभी बाद में बात करना, ठीक है। वो मम्मा अपने फ़ोन पर बिजी होती है। तो सिमिलरली अगर हम आज बच्चे की बात नहीं सुनेंगे तो कल को हो सकता है जब बच्चे बड़े हो जाए तो ज़िंदगी में अपने बड़े फैसले लेंगे, तो वो आपको अपने फैसलों में इन्वॉल्व नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि जब आपने बचपन में उनकी बात नहीं ध्यान से सुनी, उनके लिए जो बचपन की बातें थी ना वो उनके लिए बहुत बड़ी थी, लेकिन आपने नहीं सुनी, नहीं सुनी तो आज वो अपने फैसले खुद भी ले सकते हैं, क्योंकि उनको आदत पड़ गई है अपना काम ऐसे ही करना है, पेरेंट्स से कुछ भी शेयर नहीं करना। तो ये भी एक बात होगी। और बच्चे को थोड़ी सेक्स एजुकेशन ज़रूर दें, क्योंकि ज़माना बहुत बदल चुका है। वैसे तो बच्चे आजकल के बहुत स्मार्ट हो चुके हैं, हर एक चीज़ की उनको इंटरनेट से नॉलेज मिल जाती है, लेकिन जो पेरेंट्स बेस्ट फ्रेंड है ना, वो खुद अपने बच्चे को नॉलेज दें। इस टीन एज में क्या होता है, लड़कियों की जो है बहुत सारी चेंजेज आती हैं, लड़कों की भी आती हैं, तो फादर या मदर आगे आकर अपने बच्चे को सेक्स की नॉलेज दे कि उनमें क्या क्या चेंजेस आने वाले। ये ना हो कि उनको लगे कि हमने कोई गलती कर दी है, हमारे साथ ये क्या हो रहा है। लेकिन अगर पेरेंट्स खुलकर उनसे बात की होगी तो वो अपने आप को इस पोजीशन में नहीं रखेंगे कि छुप छुप कर अपने दोस्तों से पूछते फिरें। जिससे बेटर है कि आप, आप तभी तो कहते हैं कि बच्चों के फ्रेंड बने, ताकि बच्चे आपसे, आप इतने खुलकर बात करें उनसे सेक्स पर भी, ताकि वो अपनी बात आपके सामने रख सकें और आप उनको अच्छे तरीके से गाइड कर सकें, कि बाहर से जो है आधी अधूरी नॉलेज उनको मिलती है। और बच्चों को हाइजीन की नॉलेज दें, अपनी बॉडी को कैसे साफ रखना है, अपना सुबह शाम ब्रश करना है और कोई भी नहाना है प्रॉपर, उनको हाँ, साफ सफाई रखनी बहुत ज़रूरी है। ये भी बताएं कि इससे क्या होगा कि आपको इम्यून सिस्टम जो है आपका स्ट्रांग होगा। सिमिलरली आप कहीं बस में जाते हैं या ट्रेन में जाते हैं तो वहाँ पर अगर कोई बुजुर्ग खड़ा है या कोई प्रेग्नेंट लेडी है तो खुद उठकर उसको सीट दें। इससे क्या होगा, बच्चे को साथ में बताएं कि ऐसा क्यों किया। बच्चों के इससे ह्यूमैनिटी की आदत अच्छी पड़ेगी, उसके अंदर भी ये सेंस आएगी कि ए, ए, सभी ह्यूमन बीइंग्स को अगर कोई डिफ़िकल्टी में है तो उसकी कैसे हेल्प करनी है। और कई बार जब बच्चे डिफ़िकल्ट टाइम में होते हैं, कोई उनका ब्रेकअप हुआ मान लो थोड़ा टीन एज में, या उनको कोई स्कूल में फेलियर का सामना करना पड़ा, या किसी गेम में वो पीछे छूट गए, कुछ भी उनको फिजिकल प्रॉब्लम भी आ गई कोई, तो उस टाइम बच्चे से प्यार से पेश आए। उस ऐसे टाइम में बच्चों का मजाक ना, जितना इस टाइम में आप उनके क्लोज आएंगे तो वो आपको अपना दोस्त समझेंगे, अदरवाइज वो आपसे डिस्टेंस डिस्टेंस बना बढ़ाते जाएंगे। और उनको ये भी शिक्षा दें कि अपने देश की प्रॉपर्टी का कैसे ध्यान रखना है, रोड्स को साफ रखना है, अगर कोई खाई है चीज़ तो डस्टबिन में फेंकनी है, ये नहीं है इधर उधर फेंक देनी है। इसके अलावा उनको अपने कॉन्स्टिट्यूशन की नॉलेज दें, ये छोटी छोटी नॉलेज एज के अकॉर्डिंग उनको देते जाएं, जिससे कि वो अच्छे नागरिक बने और आपके अच्छे बच्चे साबित हुए। आप सारी उम्र तो जीवन में उनके साथ रह नहीं सकते, लेकिन आपके दिए हुए संस्कार उनके साथ हमेशा रहेंगे और वो आपको हमेशा याद में रखेंगे। इसलिए बच्चों के अच्छे पेरेंट्स बनिए। बहुत डिफ़िकल्ट टास्क है, लेकिन ये इजी तब बन सकता है जब हम बचपन से ही अच्छे संस्कार दें। शुक्रिया।